प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा दसवीं की पाठ्यपुस्तक स्पर्श भाग दो में संकलित हिंदी काव्य जगत के सुप्रसिद्ध कवि मैथिली शरण गुप्त जी द्वारा रचित कविता मनुष्यता का अध्ययन करेंगे। पहले गुप्त जी का परिचय जान लेते हैं। 1886 में झांसी के करीब चिरगांव में जन्मे मैथिली शरण गुप्त अपने जीवन काल में ही राष्ट्र कवि के रूप में विख्यात हुए। इनकी शिक्षा दीक्षा घर पर ही हुई। संस्कृत, बांग्ला, मराठी और अंग्रेज़ी पर इनका समान अधिकार था। गुप्त जी रामभक्त कवि हैं। इन्होंने भारतीय जीवन को समग्रता से समझने और प्रस्तुत करने का भी प्रयास किया। गुप्त जी की कविता की भाषा विशुद्ध खड़ी बोली है। भाषा पर संस्कृत का प्रभाव है। गुप्त जी के पिता सेठ रामचरण दास भी कवि थे और इनके छोटे भाई सिया रामचरण गुप्त भी प्रसिद्ध कवि हुए। पाठ प्रवेश। प्रस्तुत पाठ का कवि अपनों के लिए जीने मरने वालों को मनुष्य तो मानता है, लेकिन यह मानने को तैयार नहीं है कि ऐसे मनुष्यों में मनुष्यता के पूरे पूरे लक्षण भी हैं। वह तो उन मनुष्यों को ही महान मानेगा जिनमें अपने और अपनों के हित चिंतन से कहीं पहले और सर्वोपरि दूसरों का हित चिंतन हो। उनमें वे गुण हों जिनके कारण कोई मनुष्य इस मृत्यु लोक से गमन कर जाने के बावजूद युगों तक औरों की यादों में भी बना रह पाता है। उसकी मृत्यु भी सो मृत्यु हो जाती है। आखिर क्या हैं वे गुण? कविता की ओर बढ़ते हैं। कविता का प्रकार है। विचार लो कि मरते हो न मृत्यु से डरो कभी, मरो परंतु यों मरो कि याद जो करें सभी। हुई न यों सो मृत्यु तो वृथा मरे वृथा जिए, मरा नहीं वही कि जो जिया न आपके लिए। वही पशु प्रवृत्ति है कि आप आप ही चरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। शब्दार्थ इस प्रकार हैं। मर्त्य, मरणशील, पशु प्रवृत्ति, पशु जैसा स्वभाव। कविता का शीर्षक मनुष्यता, जिसका अर्थ है इंसानियत, अर्थात मनुष्य में इंसानियत होनी चाहिए, उसे परोपकारी होना चाहिए। प्रस्तुत पद्यांश के माध्यम से कवि मानव मात्र को अपना जीवन औरों की सेवा में लगा देने की प्रेरणा देते हुए कहते हैं कि हे मनुष्य, ये अपने मन में विचार कर लो कि तुम नश्वर हो, अतः तुम्हें मरने से भयभीत नहीं होना चाहिए। किंतु जीते जी तुम ऐसे महान कर्म करो कि तुम्हारे कार्यों के कारण मरने के बाद भी तुम्हें याद किया जाए। यदि तुम्हारे मृत्यु सुमृत्यु ना हुई तो तुम्हारा जीना व मरना दोनों बेकार हैं। जो मनुष्य अपने लिए न जीकर दूसरों के लिए जीता है, वह मरकर भी अमर हो जाता है, जबकि जो मनुष्य केवल अपने बारे में सोचते हैं, केवल खुद के लिए जीते हैं, उन्हें उनके मरने के बाद कोई याद नहीं रखता। कवि के अनुसार ऐसे मनुष्यों व पशुओं में कोई अंतर नहीं होता, क्योंकि पशु भी दूसरों के बारे में न सोचकर केवल अपने बारे में ही सोचते हैं। वास्तव में सच्चा मनुष्य वही है जो दूसरों के लिए जीता व मरता है। तो आइए कविता के अगले पद्यांश की ओर बढ़ते हैं। कविता का दूसरा पद्यांश इस प्रकार है। उसी उदार की कथा सरस्वती बखानती, उसी उदार से धरा कृतार्थ भाव मानती, उसी उदार की सदा सजीव कीर्ति कूजती, तथा उसी उदार को समस्त सृष्टि पूजती। अखंड आत्म भाव जो असीम विश्व में भरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। शब्दार्थ इस प्रकार हैं। उदार, दानशील, कृतार्थ, आभारी अथवा धन्य, कीर्ति, यश, कूजती, मधुर ध्वनि करती। प्रस्तुत पंक्तियों में कवि उदारता के भाव पर प्रकाश डालते हुए इस प्रकार कहते हैं कि उदार हृदय वाले मनुष्य का सरस्वती माँ भी गुणगान करती है। ऐसे महान श्रेष्ठ मनुष्यों को जन्म देकर धरती माँ भी अपने को धन्य मानती है। उसी उदार हृदय वाले का सुयश चारों दिशाओं में सदा गूंजता रहता है तथा उसी उदार हृदय वाले व्यक्ति की सारी सृष्टि पूजा करती है, जो अनंत संसार के लोगों में कभी न समाप्त होने वाला भाईचारे का भाव भरता है। सच्चा मनुष्य वही है जो मानवता की भलाई करता हुआ मृत्यु को प्राप्त हो जाता है। बढ़ते हैं कविता के अगले पद्यांश की तरफ।
शुद्धार्थ रंती देव ने दिया करस्त थाल भी, तथा दधीची ने दिया परार्थ अस्थि जाल भी। उशीनर क्षितिश ने स्वमांस दान भी किया, सहर्ष वीर कर्ण ने शरीर चर्म भी दिया। अनित्य देह के लिए अनादि जीव क्या डरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। शब्दार्थ इस प्रकार हैं। शुद्धार्थ भूख से व्याकुल, रंती देव एक परम दानी राजा, करस्थ हाथ में पकड़ा हुआ, दधीची एक प्रसिद्ध ऋषि जिनकी हड्डियों से इंद्र का वज्र बना था, परार्थ जो दूसरों के लिए हो, अस्थि जाल हड्डियों का समूह, उशीनर गंधार देश का राजा, क्षितिश राजा, स्वमांस अपने शरीर का मांस, कर्ण दान देने के लिए प्रसिद्ध कुंती पुत्र। हमारा इतिहास ऐसे दानवीर राजाओं से भरा पड़ा है, जिन्होंने जन कल्याण हेतु अपना सर्वस्व न्यौछावर कर दिया। उन्हीं में से कुछ उदार हृदय वाले राजाओं के उदाहरण देते हुए कवि इस प्रकार कहते हैं कि एक बार भूख से व्याकुल राजा रंती देव ने अपना भोजन का थाल अपने द्वार पर आए एक भिक्षुक को सौंप दिया था तथा दधीची ऋषि ने देवताओं की रक्षार्थ अपनी हड्डियों को दान कर दिया था। गंधार देश के राजा शिवी ने एक कबूतर के प्राणों की रक्षा के लिए अपने शरीर का मांस तक दे दिया था। दानवीर कर्ण ने तो प्रसन्न होकर अपना जन्मजात कवच व कुंडल तक दे दिया था। वस्तुतः इन पंक्तियों के माध्यम से कवि यह समझाना चाहते हैं कि जब ऐसे महान पुरुष अपने शरीर की परवाह किए बिना काल का ग्रास बन गए तो मनुष्य इस नश्वर शरीर के लिए क्यों डरता है? क्योंकि मनुष्य वही कहलाता है जो दूसरों के लिए अपने जीवन का त्याग कर देता है। बढ़ते हैं कविता के अगले पद्यांश की तरफ़। सहानुभूति चाहिए, महाविभूति है यही। वशीकृता सदैव है बनी हुई स्वयं मही। विरुद्धवाद बुद्ध का दया प्रवाह में बहा। विनीत लोक वर्ग क्या ना सामने झुका रहा। आह, वही उदार है परोपकार जो करे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। शब्दार्थ इस प्रकार हैं, महाविभूति बड़ी भारी पूंजी, वशीकृता वश में की हुई, विरुद्धवाद बुद्ध ने करुणावश उस समय की पारंपरिक मान्यताओं का विरोध किया था।
प्रस्तुत पंक्तियों में कवि ने महात्मा बुद्ध का उदाहरण देते हुए मनुष्य में दया व करुणा के भाव को सबसे बड़ा धन बताया है। कवि कहते हैं कि मनुष्य के मन में दूसरों के प्रति दया व करुणा का भाव होना चाहिए। यही सबसे भारी पूंजी है। इसी गुण के कारण पूरी धरती ऐसे मनुष्य के वश में हो जाती है। इसका सबसे बड़ा उदाहरण महात्मा बुद्ध स्वयं हैं। जब वे जन कल्याण हेतु लोगों के नियमों के विरुद्ध चले गए तो इसके लिए क्या पूरा संसार उनके सामने नहीं झुकता? अर्थात उनके द्वारा बहाई गई दया, प्रेम व हिंसा की नदी के कारण विरोधी लोग भी उनकी बातों को मानने लगे। वे सब उनके अनुयायी बन गए। महान एवं श्रेष्ठ उसी को कहा जाता है जो भलाई के कार्य करता है। मनुष्य वही कहलाता है जो मनुष्यों के लिए जीता और मरता है। धन्यवाद। कविता लंबी होने के कारण इसे दो विभागों में बांट दिया गया है। आगे की कविता का अध्ययन भाग दो में करेंगे। धन्यवाद।